Hello friends, welcome to Divya Ayurvedic centre BAMS. Friends, मैं हूं सुनील। हम पढ़ रहे थे अष्टांगहृदयम का अध्याय नंबर एट, जिसका नाम है मात्राशीतीयअध्याय। इससे पहले हमने अध्याय एक से सात तक कंप्लीट पढ़ लिया था और आठवें का हमने दो वीडियो बना चुके हैं, यानी कि इसको लगभग कंप्लीट पोर्शन कर लिया था, थोड़ा बहुत इसका रह गया था इस चैप्टर से, बाकी हमने कंप्लीट कर लिया था। ठीक है, ये चैप्टर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसमें से सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ठीक है, क्वेश्चंस के सबसे ज़्यादा चांस बनते हैं इस चैप्टर से, सेवन चैप्टर से, ठीक है, वन टू फोर चैप्टर से। तो उनमें से ये चैप्टर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको बहुत अच्छे से इसको कंप्लीट करना है। अगर आपने इससे पहले इसके दो पार्ट्स नहीं देखे हैं तो उनकी जो मैं लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से आप जाके देख सकते हैं। बाकी हम इस तरह से इस वीडियो में इसको रिवीजन करेंगे कि शायद वो दोनों वीडियो आपको देखनी ना पड़े, इसी में आप इस चैप्टर को कंटिन्यू कंप्लीट पढ़ सकते हैं। ठीक है, हम थोड़ा-थोड़ा रिवीजन इसका करते हुए चलेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल की हेल्प करना चाहते हैं, कुछ डोनेट करना चाहते हैं जिससे हम और अच्छे चीज़ों, इक्विपमेंट्स खरीद सकें, गैजेट्स ले सकें, जिससे हम वीडियो की क्वालिटी अच्छी कर सकें, नोट्स प्रोवाइड कर सकें और भी सारे काम के लिए, तो आप हमें डोनेट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको paytm no. या phonepay no. है, वहाँ से आप जो चाहें जितना चाहें उतना कर सकते हैं। ठीक है, कोई वो नहीं है कि आपको ज़्यादा ही करने हैं, जितना आप कर सकते हैं उतना कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। आपकी हेल्प हमारे लिए बहुत बड़ी बात होगी और फिर हम उससे आपकी हेल्प कर सकेंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को। तो अध्याय का नाम है मात्राशीतीयअध्याय। सबसे पहले हमने देखा था कि इसमें क्वेश्चंस किस तरह से पूछे जाते हैं। तो जब से कि आहार मात्रा के लक्षण एवं भेद का उल्लेख करें, आम विष का निदान वर्णन करते हुए आम प्रदोषज व्याधियों का चिकित्सा सिद्धांत प्रतिपादित करें, आम दोष स्वरूप तथा अजीर्ण का स्वरूप बताते हुए इसके भेद एवं चिकित्सा का वर्णन करें, समसन, अध्यसन एवं विषमासन का वर्णन करें। इस तरह से इसमें से क्वेश्चंस इस चैप्टर से पूछे जाते हैं। ठीक है, वैसे और भी क्वेश्चंस बन सकते हैं, लेकिन मैंने ओवरव्यू दिया है कि ऑल चैप्टर मतलब पूरे चैप्टर में कुल मिला के इन्हीं सब के ऊपर बात की गई है, इन्हीं में से ही घुमा फिरा के क्वेश्चन कुछ नया बना के आ सकता है। ये पुराने पेपर्स में आए हुए क्वेश्चंस थे, मेनली सीसीएस के हैं। ठीक है, तो ये क्वेश्चंस भी इंपॉर्टेंट हैं। तो यहाँ पे हमने टाइप्स ऑफ क्वेश्चन देख लिए। इसके बाद हम देखेंगे चैप्टर को स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हमने देखा था आहार मात्रा का वर्णन। तो यहाँ पर यही बताया गया था कि जो मनुष्य है उसको अपने मात्रा अनुसार ही आहार करना चाहिए, न ज़्यादा न कम। ठीक है, उचित भोजन जो होता है वो जठराग्नि को प्रदीप्त करता है। ठीक है, और जो गुरु और लघु द्रव्यों को देखकर, यानी गुरु है तो कम खाना चाहिए, लघु है तो थोड़ा गुरु से ज़्यादा खा सकते हैं। इस तरह से गुरु और लघु को देखकर आप द्रव्यों की मात्रा का निर्धारण करिए। ठीक है, अब गुरु आहार जो होते हैं वो हमें आधी तृप्ति तक ही खाने चाहिए। आधी तृप्ति तक अगर मतलब आधा पेट भर गया है तो हमें गुरु आहार को और ज़्यादा इससे ज़्यादा नहीं खाना चाहिए, ठीक है। लघु आहार है तो आप मतलब जब पूरी तृप्ति हो जाए वहाँ तक खा सकते हैं, लेकिन उससे ज़्यादा नहीं खा सकते, ठीक है। तो अधिक तृप्ति तक ना खाएं। इसके बाद भोजन की उचित मात्रा, तो सुखपूर्वक जो पच जाए वही भोजन की उचित मात्रा है, ठीक है। हीन मात्रा क्या है, तो जो बल का नाश करे, ओज का नाश करे, ठीक है, या फिर वातज व्याधियाँ उत्पन्न करे, वो सब क्या है, हीन मात्रा है हमारे आहार की, ठीक है। आहार की अति मात्रा क्या है, तो जो वात आदि सभी प्रकार के दोषों का शीघ्र ही प्रकोपित करता है वह भोजन की अति मात्रा कहलाता है। इसके बाद हम देखेंगे आम दोष क्या होता है, तो अग्नि की दुर्बलता यानी मंद अग्नि है, उससे अगर कोई आहार हमने खाया और अग्नि हमारी मंद है तो वो आहार पच नहीं पाएगा, तो वो अपक्व रह जाएगा। तो उस अपक्व अन्न से जो सबसे पहला रस बनेगा वो आम दोष कहलाएगा, ठीक है। तो अग्नि की दुर्बलता से अपक्व आहार जो होता है उससे जो आमाशय में उत्पन्न होता है प्रथम रस, वो आम कहलाता है, और वो फिर दोषों के दोषों को दूषित करता है, यानी दोषों को प्रकोप करवाता है, तो इसलिए फिर इस आम को हम क्या कह देते हैं, आम दोष, ठीक है। आमावस्था कई व्याधियों को उत्पन्न करता है, जैसे विसूचिका, अलसक आदि। यानी अगर कोई भोजन हमने कर लिया, हमारी मंदाग्नि वीक थी, ठीक है, दुर्बल थी, तो वो भोजन को पचा नहीं पाई, जिसकी वजह से उस अपक्व अन्न से कोई भी जो पहला रस बना वो आम बना, उसने जाके दोषों की प्रकोप यानी दुष्टि करी, प्रकोप करा या क्षय करा, जिससे कि कई व्याधियां उत्पन्न हुई, जैसे कि विसूचिका, अलसक आदि, ठीक है। इसके बाद हमने देखा था विसूचिका क्या होती है। तो विसूचिका की सबसे पहले हमने परिभाषा देखी थी। आमावस्था रहने पर अधिक भोजन करने से तीनों दोष प्रकुपित होते होकर अन्न को दूषित करते हैं, ठीक है। इसमें आहार मुख एवं गुदा मार्ग से बाहर निकलता हुआ अनेक प्रकार की वेदनाओं की उत्पत्ति करता है, ठीक है। तो हमें कुल मिला के विसूचिका होते क्या है, वही था आम आम दोष वाला ही मामला था कि भोजन हमारे पेट में गया, फिर आमावस्था था यानी कि भोजन पचा हुआ नहीं था, उससे जो प्रथम रस बना था वो क्या बना था, आम बना था, और उसने दोषों को दूषित कर दिया, तो इसलिए वो आमावस्था हो गई, आम दोष हो गया, ठीक है। तो आम दोष के, आम दोष हमारे मतलब आमावस्था हो रखा है, आम दोष हमारे अंदर है, लेकिन अगर वो मुख और गुदा मार्ग से बाहर निकल रहा है और अनेक वेदनाओं की उत्पत्ति कर रहा है, तो उस, उस टाइम पर हम उसको क्या कहेंगे, विसूचिका कहेंगे, ठीक है। इसके लक्षण क्या होते हैं विसूचिका के, तो चक्करों का आना, कपकपी होना, अनाह, जलन होना, नींद का आना, प्यास लगना, गुरुता, लालास्राव, छर्दी आदि जो होते हैं विसूचिका के लक्षण होते हैं, ठीक है। इसके बाद अलसक क्या होता है, तो अलसक क्या होता है कि जो विसूचिका था वही सेम पोजीशन रहती है, वही सेम चीज़ रहती है, बस इसमें क्या होता है कि विसूचिका में तो बाहर आ रहा था जो अपक्व अन्न था या आमावस्था में जो आम दोष था वो बाहर आ रहा था, लेकिन अलसक में ये बाहर नहीं आ पाता। एक दंड अलसी के समान हमारे पेट में पड़ा रहता है, बस बाहर नहीं आता, तो इसलिए हम इसको क्या कह देते हैं, अलसक कह देते हैं, ठीक है। तो आमावस्था में अधिक भोजन करने से तीनों दोष प्रकोपित होने से आमाशय में अन्न को दूषित करते हैं। इसमें आहार ना तो मुख से निकलता है, ना ही गुदा मार्ग से निकलता है और ना ही पचता है, बस आमाशय में अलसी की तरह पड़ा रहता है, इसलिए हम इसे अलसक कहते हैं। यह विशेषकर दुर्बल मंदाग्नि वाले तथा वात मूत्र तथा मल के वेगों को रोकने वाले पुरुषों को होता है। तो जाहिर सी बात है मंदाग्नि होगी तभी आमावस्था उत्पन्न होगी, ठीक है। और जो मल मूत्र के वेगों को रोकते हैं उनको भी यह बीमारी हो जाती है। कष्टकारक शूल आदि विकारों को उत्पन्न करता है, ठीक है, यानी कि इसमें शूल भी उत्पन्न होता है। अब देखेंगे हम दंडालसक क्या होता है। तो जो अलसक होता है वही दंडालसक है। अगर अलसक का इलाज ना किया गया, अलसक और ज़्यादा बढ़ गया तो क्या होगा, ये हमारे पूरे शरीर में फैल जाएगा और हमारे शरीर को स्तब्ध कर देगा दंड के समान। तो इसीलिए हम इसको क्या कहते थे, दंड, दंडालसक, ठीक है। तो जब वातादि दोष अत्यंत कुपित एवं दूषित होकर आम अन्न यानी अपक्व अन्न के द्वारा मुख एवं गुदा मार्ग के रुक जाने के कारण ये स्रोतसों द्वारा समस्त शरीर में फैलकर संपूर्ण शरीर को दंड के समान स्तब्ध कर देते हैं, तो हम इस अवस्था को हम क्या कहते हैं, दंडालसक कहते हैं, जो कि बहुत खतरनाक होती है और इससे आदमी शीघ्र ही मर जाता है, ठीक है, शीघ्र मारक होती है। इसीलिए आयुर्वेद में इसकी चिकित्सा भी करने को मना किया गया है, ठीक है। फ्रेंड्स, वैसे कोई कंपलसरी नहीं है कि आपको मदद करनी है, लेकिन अगर आप करते हो तो मैं और अच्छे से काम कर पाऊँगा, आपके लिए अच्छे से नोट्स प्रोवाइड करवा पाऊँगा, ठीक है। क्योंकि फिर हम जिनसे नोट्स बनवाते हैं उनको भी कुछ देना होता है, गैजेट्स की ज़रूरत पड़ती है कुछ, ठीक है, माइक्स वगैरह की, तो उसमें आपकी बहुत हेल्प हो जाएगी। तो आप जो कर सके प्लीज़ कर दीजिएगा, ठीक है। फिर उसके बाद आम विष क्या होता है, तो वृद्धाहार लेने से या अध्यसन यानी कि भोजन पचने से पूर्व ही दोबारा भोजन करने से या अजीर्ण अवस्था होने से जो है आम विष बन जाता है। यानी वही जो आम है वो अगर काफ़ी टाइम तक हमारे पास, हमारे पेट में रहा तो वो आम क्या होता है, एक विष के समान बन जाता है, तो उसी को हम आम विष कहते थे, ठीक है। तो आप अगर पेपर में आम विष क्या होता है दो नंबर में, तो वृद्धाहार लेने से या अध्यसन यानी भोजन के पचने से पूर्व भोजन करने से अजीर्ण की अवस्था में आम विष उत्पन्न हो जाता है, ठीक है। इन तीन अवस्था स्थितियों में भोजन करने वाले व्यक्ति में उत्पन्न आम अत्यंत भयंकर होने के कारण आम विष कहलाता है, ठीक है। तो वही आम जो है वो भयंकर हो जब हो जाता है तो आम विष कहलाता है। आम दोष की सामान्य चिकित्सा क्या है, तो अगर अल्प दोषों में है तो लंघन करवाएंगे, अगर मध्य दोषों में है तो लंघन पाचन औषधियों का प्रयोग करेंगे, अगर प्रच्युत दोषों में यानी कि बहुत ज़्यादा दोष बढ़ गए हैं तो हम शोधन करवाएंगे, जैसे वमन, फलवर्ती, स्वेदन आदि द्वारा, ठीक है। यदि विसूचिका रोग का वेग अधिक बढ़ गया हो तो एड़ी में दाह कर्म, उपवास आदि करवाते हैं, ठीक है। अलसक में क्या करवाते हैं, वमन, स्वेदन और फलवर्ती द्वारा हम दोषों को बाहर निकालते हैं, ठीक है। इसके बाद अजीर्ण के भेद देख लेते हैं। अजीर्ण के भेद में सबसे पहला आमाजीर्ण। आमाजीर्ण क्या होता है, कफ दोष के प्रकोप से तत्काल खाए हुए आहार के अनुरूप उद्गार का आना, लाला स्राव, जी मचलाना तथा शरीर में भारीपन, ये सारे लक्षण किसके हैं, आमाजीर्ण के हैं।
उसके बाद विष्टब्धा जीर्ण क्या होता है? तो वात दोष के प्रकोप से इसमें पेट में शूल, मल, मूत्र एवं अपान वायु के निकलने में रुकावट, शरीर में ढीलापन, ये लक्षण विष्टब्धा जीर्ण के हैं। कुल मिला के हम यहाँ पर यह बताना चाह रहे हैं कि अजीर्ण के तीन भेद हैं। आमाजीर्ण जो होता है वो कफ दोष के प्रकोप से होता है, विष्टब्धा जीर्ण जो होता है वो वात दोष के प्रकोप से होता है और विदग्धा जीर्ण जो है वो पित्त दोष के प्रकोप से होता है। ठीक है, विदग्धा जीर्ण में क्या होता है कि बार बार प्यास लगती है, बेहोशी होती है, चक्कर आते हैं, खट्टे डकार आते हैं और जलन होती है। ये सारे लक्षण विदग्धा जीर्ण के हैं। ठीक है, तो इस तरीके से तीन प्रकार के जीर्ण बताए हैं और उनके लक्षण बताए हैं और वो किन दोषों की वजह से हो रहे हैं ये बताए गए हैं। इसके बाद हम इन तीनों की चिकित्सा देखेंगे। आमाजीर्ण की चिकित्सा होती है लंघन, लघु भोजन करवाना। विष्टब्धा जीर्ण की होती है स्वेदन करवाना और विदग्धा जीर्ण की होती है वमन। जब तक पित्त का दर्शन ना हो जाए तब तक आप वमन करवाते रहें। ठीक है, इसके बाद देखेंगे विलंबिका क्या होती है। तो भयावह आमदोष, यानी कि जब आमदोष बहुत ज़्यादा बढ़ जाए, भयावह हो जाए, जो छिपा रहता है, तो इसमें कफ और वात दोष युक्त आमाजीर्ण के लक्षण होते हैं और अजीर्णों के समान ही इसकी भी चिकित्सा होती है। यानी विलंबिका भी समझ लो अजीर्ण का ही एक रूप है। ठीक है, जब आमदोष बहुत भयावह हो जाता है, यानी बहुत खतरनाक हो जाता है, बहुत बढ़ जाता है, तो हम उसे विलंबिका कह देते हैं। लेकिन इसकी भी चिकित्सा हम अजीर्णों के द्वारा ही करते हैं, यानी जैसे अजीर्णों की हम चिकित्सा करते हैं वैसे ही इसकी भी करते हैं। ठीक है, उसके बाद रस शेषाजीर्ण क्या होता है? तो आहार पच जाने पर भी कभी-कभी रस का पाक नहीं होता, उसे रस शेषाजीर्ण कहते हैं। इसमें डकार, अरुचि, हृदय में वेदना, ये सारे लक्षण उत्पन्न होते हैं। ठीक है, तो रस शेषाजीर्ण क्या था कि आहार तो पच जाता है लेकिन जो उससे रस निकला था कभी-कभी वही नहीं पचता, तो उस अवस्था को हम रस शेषाजीर्ण कह देते हैं। ये इंपॉर्टेंट नहीं है इतना, ठीक है, रस शेषाजीर्ण। इसके बाद अजीर्ण का सामान्य लक्षण क्या होता है? तो मल का खुलकर ना होना अथवा अधिक होना, मल का मन, मन का जो है मलिन रहना, चक्करों का आना, पेट और संपूर्ण शरीर में भारीपन, ये सारे लक्षण किसके हैं? अजीर्ण के हैं सामान्य लक्षण। इसके बाद अजीर्ण के विविध लक्षण क्या होते हैं? तो जिसे खाने की इच्छा ना हो, आम भली भांति ना पका हुआ हो, ठीक है, गुरु यानी कि देर में पचने वाला हो, रूक्ष यानी कि स्नेह रहित हो, शीत यानी कि बासी भोजन हो, अधिक अथवा थोड़ा सा भी पानी ना पीने से भी भोजन नहीं पचता। ये क्या है? अजीर्ण के विविध कारण हैं जिन कारणों की वजह से अजीर्ण अवस्था उत्पन्न होती है। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये वीडियो फिर लंबा हो गया है। ठीक है, हम मिलते हैं अगली वीडियो में। इसका जो हमने सेकंड पार्ट बनाया था वो अपलोड नहीं कर रहे हैं, उसकी जगह हम इसको अपलोड कर रहे हैं और फिर थ-, इसका थर्ड पार्ट, लास्ट पार्ट हम इसके बाद बनाएंगे। ठीक है, तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. और फ्रेंड्स हेल्प कर दीजिएगा, अगर आप जितना हेल्प कर सकते हैं उतना आप कर दीजिएगा। ठीक है।